दार्शनिक विचारधारा के अनुसरण में असफलता। सुकरात के कुछ शिष्य दार्शनिक विचारों के अनुसार अभ्यास नहीं कर पाए और अपने आप को श्रेष्ठ दिव्य शक्ति के साथ जोड़कर रखने में असमर्थ रहे। वे दार्शनिक विचारों को त्याग कर सत्ताधिकार की अपनी महत्वाकांक्षाओं तथा निम्न तृष्णाओं को तृप्त करने की दिशा में वापस लौट गए। जेनफेन ने उनके द्वारा सुकरात का साथ छोड़ने को ही इन असफलताओं का कारण ठहराया है। उनका कहना था कि जब तक वे लोग सुकरात के साथ थे, तब तक उनका व्यवहार अनुकरणीय था। मैं जानता हूँ कि जब तक वे दोनों व्यक्ति सुकरात के साथ थे, तब तक वे भी आत्मसंयमी थे। इसलिए नहीं कि उन्हें दंड मिलने या सुकरात द्वारा मार पड़ने का डर था, बल्कि इसलिए कि तब उनके विचार से ऐसा आचरण करना ही सबसे उचित था। युवावस्था में जब उनके लिए लापरवाह और संयमहीन होना स्वाभाविक था, तब सुकरात ने उनसे मर्यादापूर्ण आचरण करवाया। थियाइटीटस नामक संवाद में सुकरात कहते हैं कि जो लोग अहंकार के कारण आध्यात्मिक मार्गदर्शक का साथ बहुत जल्दी छोड़ देते हैं, उनकी हालत उस गर्भवती स्त्री जैसी होती है जो समय से पहले ही दाई का साथ छोड़ देती है। जिस प्रकार उस स्त्री को गर्भपात का और अपनी संतान को खो देने का डर रहता है, उसी प्रकार आत्मज्ञान और सत्य के आंतरिक बोध की प्राप्ति के लिए सुकरात से प्रारंभिक सहायता पाने वालों की वह अवस्था सदा बनी नहीं रह सकती। परंतु शिशु का जन्म देवता और मेरे कारण होता है और इसका प्रमाण यह है, इससे पहले भी कई लोग इस सत्य से अनजान होने के कारण और यह सोचकर कि वे स्वयं ही अपनी सफलता का कारण हैं, मुझसे घृणा करने लगे और उचित समय आने से पहले ही मुझसे दूर चले गए। ऐसा उन्होंने चाहे अपनी इच्छा से किया या दूसरों के बहकावे में आकर किया। फिर यहाँ से जाने के बाद बुरी संगति में पड़ने के कारण उनका गर्भपात हो गया और जिस शिशु को उन्होंने मेरी सहायता से प्राप्त किया था, उसका उन्होंने इतने गलत ढंग से पालन पोषण किया कि वे उसे खो बैठे। ध्यान दें, यहाँ देवता शब्द के प्रयोग द्वारा सुकरात का अभिप्राय किसी विशेष देवता या दिव्य मार्गदर्शक की आवाज से भी हो सकता है, जिसे वह सुनते थे और जिसकी आज्ञा वह मानते थे।
सुकरात के प्रयत्नशील शिष्य जब उनकी संगति में रहते थे, तब केवल उनकी उपस्थिति से ही शिष्यों में अध्यात्म के लिए तीव्र इच्छा जागृत हो जाती थी। सुकरात का अनूठा दिव्य सौंदर्य भावहीन व्यक्तियों को भी चकित कर देता था। सुकरात की मौजूदगी में रहने से उच्च कुल के दुराचारी और महत्वाकांक्षी एल्सीबाइडीज के अंदर भी आनंदमयी प्रेमाग्नि प्रज्वलित हो गई, जिसे उसने इन शब्दों में व्यक्त किया है। जब मैं उन्हें यानी सुकरात को सुनता हूँ, उनके शब्दों को सुनकर जिस तरह मेरा दिल धड़कता है और जिस तरह चेहरे पर आंसुओं की धारा बहने लगती है, मेरी हालत उन लोगों से भी ज्यादा बुरी हो जाती है जो मस्ती की आनंदमयी अवस्था कॉरीबेंटिक में होते हैं। अन्य बहुत से लोगों को भी मैं उनसे इसी तरह प्रभावित होते हुए देखता हूँ। ध्यान दें, कॉरीबेंटिक का संबंध उस प्रेरणादायक गायन और नृत्य से है जो फ्रीजिया की एक लोकप्रिय देवी द ग्रेट मदर के रहस्यों अर्थात प्रथाओं का उत्सव मनाने के लिए किया जाता था। इस उत्सव में बहुत शोरगुल होता था, क्योंकि इसमें ढोल सहित धातु के कवच को टकराते हुए पुरुष नर्तक शामिल होते थे। एथेंस के सबसे सुंदर, कुलीन और योग्य पुरुष एल्सीबाइडीज ने सुकरात के प्रवचनों में ऐसी शक्ति और प्रभाव का अनुभव किया जो उसने अत्यंत कुशल वक्ताओं और राजनीतिज्ञों को सुनते हुए भी नहीं किया था। मैं जब भी उन्हें बोलते हुए सुनता हूँ तो मेरा दिल धड़कने लगता है और आँसू बहने लगते हैं, और मैं देखता हूँ कि बहुत से अन्य लोग भी इसी तरह प्रभावित होते हैं। मैंने पैरकलीस और दूसरे कुशल वक्ताओं को भी सुना है और मैं सोचता था कि वे अच्छा बोल लेते हैं, परंतु उन्होंने मुझे इस तरह प्रभावित नहीं किया। उन्होंने मेरे संपूर्ण अस्तित्व को विचलित नहीं किया और ना ही मेरे अंदर ऐसा असंतोष पैदा किया कि मुझे अपना जीवन दासों जैसा लगे। वह पहचान गया था कि सुकरात किसी दूसरे इंसान जैसे नहीं थे। उनमें या उनके विचारों में कुछ ऐसा था जो अलौकिक था। उसे सुकरात पूर्णतः रहस्यमय प्रतीत होते थे। सुकरात की प्रशंसा में और भी बहुत सी उल्लेखनीय बातें कही जा सकती हैं, परंतु उनके बारे में सबसे अधिक आश्चर्यजनक बात यह है कि वह अतीत या वर्तमान के किसी भी अन्य व्यक्ति जैसे नहीं हैं।
वह जितने रहस्यमय हैं, उनके शब्द भी उतने ही रहस्यमय हैं। आप चाहे जितनी भी खोज कर लें, आपको उनका समकालीन या उनसे पहले हुआ कोई भी ऐसा व्यक्ति नहीं मिलेगा जो उनकी बराबरी कर सके। यदि आप उनके शब्दों के गूढ़ अर्थ को समझ लें तो आपको पता चलेगा कि केवल उनके तर्क ही हैं जिनका कोई मतलब है। आप यह भी जान पाएँगे कि उनके तर्क अलौकिक हैं और नेक विचारों से परिपूर्ण हैं। इनके दायरे में वे सारे विषय आ जाते हैं जिन पर आपको सही अर्थ में एक अच्छा इंसान बनने के लिए विचार करना चाहिए। एल्सीबाइडीज का मार्ग से भटक जाना। एल्सीबाइडीज ने सुकरात से हमेशा अपनी निकटता बनाए रखने के प्रयास में उनके साथ शारीरिक संबंध बनाने का प्रयत्न किया। उसे इस बात से बहुत आश्चर्य हुआ और अपमान महसूस हुआ कि निम्न कुल में जन्मे और साधारण से दिखने वाले सुकरात ने उसके इस प्रस्ताव को दृढ़तापूर्वक ठुकरा दिया। एल्सीबाइडीज ने स्वयं ही उन तरीकों का वर्णन किया है जो उसने सुकरात को लुभाने के लिए प्रयोग किए थे, परंतु उसे अपमानित ही होना पड़ा और उसने स्वीकार किया कि सुकरात में इतनी अकड़ और इतना अधिक अहंकार था कि उन्होंने मेरे युवा सौंदर्य का उपहास किया और उस एक चीज का तिरस्कार किया जिस पर मुझे वास्तव में गर्व था। और सज्जनों, चाहे आप मेरी बात पर विश्वास करें या ना करें, जब मैं सुबह नींद से जागा तो सुकरात के साथ उस अर्थ में नहीं, बल्कि उस तरह सोया था मानो वह मेरे पिता या बड़े भाई हों। इस प्रकार सुकरात ने रूहानी दौलत अर्थात परम सुख को इंद्रियों के सुख अर्थात निम्न सुख से बदलना अस्वीकार कर दिया। परंतु एल्सीबाइडीज के लिए निम्न सुख का आकर्षण बहुत प्रबल था। अपने चंचल और वासनापूर्ण स्वभाव तथा महत्वाकांक्षा के कारण उसने सुकरात की संगति छोड़ दी। यहाँ तक कि उसने अपने समाज के विरुद्ध घोर अपराध किए। एक धोखेबाज दुश्मन से मिलकर षड्यंत्र रचा और इस विश्वासघात के परिणाम स्वरूप उसके देश को विनाशकारी पराजय का सामना करना पड़ा। उसके जीवन का अंत ईरान में स्पार्टा के पेशेवर हत्यारों के हाथों हुआ। दार्शनिक विचारों की इस असफलता को कोई कैसे समझे?
निश्चय ही इसका कारण सुकरात की ओर से निष्ठा या बलिदान की कमी नहीं थी। यहाँ तक कि पोटेडिया के युद्ध ईसा पूर्व 432 ईस्वी में एल्सीबाइडीज की जान बचाने के लिए सुकरात स्वयं अपनी जान संकट में डालकर युद्ध भूमि में गए थे। हालाँकि वह उस दुराचारी एल्सीबाइडीज से संबंध तोड़कर लज्जित होने से बच सकते थे, परंतु उन्होंने ऐसा नहीं किया। इस संगति के कारण उन्हें लोगों के आरोप का सामना करना पड़ा और अंत में उन पर मुकदमा चला और उन्हें मृत्यु दंड दे दिया गया। शायद ही किसी गुरु ने अपने शिष्य से इतना अधिक प्रेम किया होगा कि वह उसके लिए अपनी जान तक देने को तत्पर हो जाए। दार्शनिकों और विद्वानों की आने वाली पीढ़ियों को प्लेटो के संवादों में वर्णित किसी भी अन्य संबंध ने इतना ज़्यादा प्रभावित नहीं किया जितना एल्सीबाइडीज और सुकरात के संबंध ने किया। प्लेटो की पारिभाषिक शब्दावली का प्रयोग करके कहा जा सकता है कि एल्सीबाइडीज के अंदर इरोस यानी प्रेम के प्रवाह का रुख अभी तक चेतना के उच्चतम स्तर की ओर नहीं था और ना ही उसे निम्न मार्गों से पूरी तरह निकाला गया था। उसकी सत्ता और प्रतिष्ठा की लालसा का स्थान अभी तक प्रभु प्राप्ति की तीव्र इच्छा ने नहीं लिया था। एल्सीबाइडीज को सुकरात की नैतिक और आध्यात्मिक श्रेष्ठता की समझ थी, परंतु वह सुकरात के सामने समर्पण नहीं करना चाहता था और ना ही स्वयं को उनसे प्रभावित होने देना चाहता था। इस डर से कि कहीं बुढ़ापा आने तक मैं उनके पास ही ना बैठा रह जाऊँ। वह अपने कार्यक्षेत्र में सफलता के शिखर पर था। एक प्रसिद्ध व्यक्ति था, एक नायक था। सुकरात का अनुसरण करते करते वह क्यों बूढ़ा होता? वह अपना जीवन उस एक अदृश्य दिव्य शक्ति की खोज में क्यों बिताता जब वह अनेक दृश्यमान पदार्थों को प्राप्त कर सकता था? उसने चुनाव कर लिया और कभी बूढ़ा नहीं हुआ, बल्कि युवावस्था में अकेले ही शत्रु के देश में एक पेशेवर हत्यारे द्वारा मारा गया। एल्सीबाइडीज का देहधारी आध्यात्मिक गुरु की संगति में रहने के अनुभव का वर्णन इतना प्रेरणादायक था कि 2000 वर्ष से भी अधिक समय के बाद इस वर्णन ने महान जर्मन दार्शनिक योहेन वुल्फगैंग वॉन गंट के अंदर भी उसी प्रकार का अनुभव प्राप्त करने की तीव्र इच्छा को जागृत कर दिया।
उन्होंने एक निजी पत्र में लिखा, काश मैं केवल एक दिन और एक रात के लिए एल्सीबाइडीज बन सकता और फिर मर जाता। केवल सुकरात के इरोज यानी प्रेम के अनुभव करने का सौभाग्य पाने के लिए गंट इतिहास का सबसे अधिक यातना सहने वाला व्यक्ति बनने के लिए तैयार थे। यह ऐसा पवित्र प्रेम है जो केवल आत्मा को देखता है और सबसे अधम दुर्जनों को भी गले लगाता है। कुछ पल के लिए ही सही, यह प्रेम व्यक्ति की दृष्टि को उस अत्यंत मनमोहक परम सौंदर्य, उस दिव्य सत्ता की ओर ले जाता है। पांचवीं शताब्दी के दार्शनिक प्रोक्लस के अनुसार सुकरात और एल्सीबाइडीज के संबंध को एक उपमा द्वारा समझा जा सकता है। प्रोक्लस के विचार से सुकरात दिव्य प्रेम का साकार रूप थे। मानो वह प्रेममय नाउस थे और एल्सीबाइडीज ऐसी तर्कसंगत साइकी था जो नाउस के ऊपर की ओर के खिंचाव और इंद्रियों के नीचे की ओर के खिंचाव के बीच फंसा हुआ था। सुकरात का कार्य था कि वह निचले स्तर पर साइकी के चंचल भटकाव को स्थिर कर दें और नाउस के प्रबल प्रेम द्वारा इसे शाश्वत परमात्मा पर केंद्रित करने में उसकी सहायता करें। जैसा कि एक आधुनिक विद्वान का कथन है कि सुकरात और एल्सीबाइडीज एक ऐसे नाटक के प्रतीक हैं जो प्रत्येक मनुष्य की आत्मा के अंदर चलता रहता है। यदि एल्सीबाइडीज और सुकरात उस बेमेल जोड़ी के, यानी मानव स्वभाव के विवेकहीन पहलू और उसके श्रेष्ठ विवेकशील पहलू के प्रतीक हैं तो यह प्रेममय संबंध ऐसा प्रतीत होता है जिससे सभी मनुष्य परिचित हैं। इस दृष्टिकोण से पढ़ने पर सुकरात और एल्सीबाइडीज की कहानी इस तथ्य को प्रकट करती है कि जब तक व्यक्ति साइकी के निचले स्तर से अपने अहम भाव से जुड़ा है, तब तक सुकरात अर्थात नाउस विवश है। जब साइकी अपनी अनुचित इच्छाओं और अहंकारपूर्ण वृत्तियों से ऊपर उठकर नाउस के स्तर तक पहुँचती है, तभी वह अपने भ्रष्ट प्रेमियों अर्थात इंद्रियों के जाल से स्वयं को छुड़ाने में सफल हो सकती है और स्वयं को अपने पहले और एकमात्र प्रेमी सुकरात से जोड़ सकती है।
दो तीव्र इच्छाओं के बीच संघर्ष। प्लेटो ने अपने संवादों में एल्सीबाइडीज को विशेष स्थान दिया था, जिसका एक कारण था कि वह बहुत ही दुविधाग्रस्त व्यक्ति था। प्लेटो ने एल्सीबाइडीज का एक जटिल व्यक्ति के रूप में वर्णन किया, जिसे एक तरफ़ तो आत्मिक उत्थान के दार्शनिक आदर्श की चाह थी और दूसरी तरफ़ अपने प्रतिष्ठित पद के कारण प्राप्त हुई सुविधाओं के प्रति प्रबल आकर्षण था। एल्सीबाइडीज कहता है, वह यानी सुकरात मुझे ऐसा महसूस करवाते हैं कि मेरा जीवन जीने योग्य नहीं है। वह मुझे यह स्वीकार करने के लिए विवश कर देते हैं कि मैं एथेंस में राजनीतिक कार्यक्षेत्र के योग्य नहीं हूँ, क्योंकि मैं अपना ध्यान नहीं रखता हूँ। तब मैं अपने कान बंद कर लेता हूँ, जैसा कोई सायरन के गीत से करता है, और मैं स्वयं को उनसे अलग कर लेता हूँ, क्योंकि मुझे डर है कि बूढ़ा होने तक कहीं मैं उनके साथ ही ना रह जाऊँ। ध्यान दें, ग्रीक पौराणिक कथाओं में सायरन वे जीव थे जिनका ऊपरी हिस्सा स्त्री जैसा और निचला हिस्सा पक्षी जैसा होता था, और वह अपने मधुर गीतों से नाविकों को गुमराह करते थे। सुकरात ने एल्सीबाइडीज के अंदर जो आत्मबोध पैदा किया था, उसके कारण एल्सीबाइडीज अपने मन में शर्मिंदगी की चुभन महसूस करता था, जिसका उसने पहले अनुभव नहीं किया था। इस संसार में सुकरात ही एकमात्र व्यक्ति हैं जिनके सामने मुझे शर्मिंदगी महसूस होती है। आप शायद सोचते होंगे कि मैं शर्मिंदगी महसूस कर ही नहीं सकता, परंतु उनके सामने मैं ऐसा ही महसूस करता हूँ। जब वह मुझे बताते हैं कि मुझे क्या करना चाहिए, तब मैं भली भांति जानता हूँ कि मैं उन्हें गलत साबित नहीं कर सकता। परंतु जैसे ही मैं उनसे दूर जाता हूँ तो जन समूह से मिलने वाले सम्मान के वशीभूत हो जाता हूँ। इस प्रकार मैं भगोड़ा बन जाता हूँ और उनकी संगति से दूर रहता हूँ। परंतु जब मैं उनसे फिर मिलता हूँ, तब मैं शर्मिंदा होता हूँ कि मैंने वह नहीं किया जिसके लिए हामी भरी थी। विपरीत दिशाओं में खींचने वाली दो प्रबल इच्छाओं के बीच की यह लड़ाई एक ऐसा संघर्ष था जिसका कई शिष्यों ने सामना किया। प्लेटो शायद कुछ हद तक एल्सीबाइडीज से अपनी तुलना भी कर सकते थे।
प्लेटो भी उच्च घराने के सदस्य थे और उनसे भी यही अपेक्षा थी कि वह अपने जीवन में एक सफल राजनीतिज्ञ बनने का मार्ग अपनाएँगे। परंतु एल्सीबाइडीज की तरह प्लेटो के साथ ऐसा नहीं हुआ। ज्ञान के प्रति उनके प्रेम की जीत हुई। फिर भी एल्सीबाइडीज जैसे चरित्रहीन व्यक्ति की संगति के कारण सुकरात के विरुद्ध चल रहा मुकदमा बहुत मज़बूत हो गया। एक ऐसा मुकदमा जिसका अंत सुकरात के मृत्यु दंड के साथ हुआ। प्लेटो के लिखित संवादों में, विशेषकर फीडो नामक संवाद में, उन्होंने एथेंस की जेल में अपने गुरु के अंतिम दिनों और घंटों के वर्णन को बड़े नाटकीय ढंग से प्रस्तुत किया है, जिसका उद्देश्य शिष्यों के सदमे और शोक को कम करके उनके अंदर आशा पैदा करना था। सुकरात पर चलाए गए मुकदमे और उन्हें अपराधी सिद्ध करने वाले भ्रमपूर्ण और बिगड़े हुए हालात से परे जाकर शिष्यों को यह खोलकर समझाना था कि उनका गुरु वास्तव में कौन था, सुकरात कौन थे और उनकी मृत्यु का क्या अर्थ था। प्लेटो के सभी संवादों में जहाँ शब्दों के आदान-प्रदान में हँसी मजाक और सुकरात के व्यंग्यपूर्ण कथन भरे हुए हैं, सुकरात को केवल दो बार हँसते हुए बताया गया है। पहले अवसर पर वह अपने एक मित्र को यह आश्वासन देने के लिए हंसे थे कि एथेंस की जेल में विषपान द्वारा होने वाली अपनी मृत्यु को वह दुर्भाग्यपूर्ण नहीं समझते, और दूसरी बार वह तब हंसे जब उनके शिष्य क्रीटो ने पूछा, परंतु हम आपको दफनाएँगे कैसे? वह निश्चिंत और पूरी तरह तनाव मुक्त थे, शांति और संतुलन का श्रेष्ठ उदाहरण थे। यदि तुम मुझे पकड़ सको और मैं तुमसे बच न सकूँ, तो तुम जैसे चाहो मुझे दफना दो। फिर शांतिपूर्वक हँसते हुए उन्होंने हम पर नजर डाली और बोले, सज्जनों, मैं क्रीटो को विश्वास नहीं दिला पा रहा हूँ कि मैं सुकरात ही हूँ। यहाँ अभी आप सब लोगों के साथ बातें कर रहा हूँ और वाद विवाद का सिलसिला जारी रख रहा हूँ। वह सोचता है कि मैं वह व्यक्ति हूँ जिसे वह शीघ्र ही एक शव के रूप में देखेगा और वह पूछता है कि उसे मुझे कैसे दफनाना है। सच्चे दार्शनिक के लिए मृत्यु सबसे आनंददायक अवसर होता है। यह वह पल है जिसके लिए वह सारा जीवन अभ्यास करता है। जैसा कि सुकरात ने कहा था, दार्शनिक विचारधारा तो मरने का अभ्यास है। आंतरिक निर्मलता ही दार्शनिक विचारधाराओं का सार है, जो आत्मा को शरीर से समेटने और अपना ध्यान आत्मा के आंतरिक सत्य पर एकाग्र करने के अभ्यास द्वारा बढ़ती है। अर्थात यह जीते जी मरना है। निर्मलता के अंतर्गत जहाँ तक संभव हो आत्मा को शरीर से अलग करना है और आत्मा को शरीर के सभी अंगों में से समेटकर एकाग्र होने की आदत डालनी है। शरीर से उसी तरह मुक्त होना है जिस तरह बेड़ियों से मुक्त होते हैं। जहाँ तक हो सके अभी और आगे भी ऐसे ही अकेले रहना है। ध्यान दें, आडू ने सही कहा है कि आत्मा को यह यानी जीते जी मरने की आदत सिखाने का अभिप्राय प्रतिदिन नियम से अभ्यास करना है। सुकरात का अपने शरीर से मुक्त होने का समय अब बहुत निकट था। उन्होंने अपना सारा जीवन अपनी आत्मा का ध्यान रखने में और दूसरों को भी अपने शरीर और संपत्ति से अधिक अपनी आत्मा का ध्यान रखने की शिक्षा देने में बिताया था। उन्होंने अपने प्रत्येक शिष्य को समझाने का प्रयास किया कि अपनी संपत्ति की ओर ध्यान देने से पहले जहाँ तक संभव हो उसे नेक और बुद्धिमान बनने की ओर ध्यान देना चाहिए। यह आश्चर्य की बात नहीं है कि उन्हें क्रीटो का यह प्रश्न हास्यप्रद लगा कि उन्हें कैसे दफनाना है। सुकरात जो भी उपदेश देते थे उस पर वह स्वयं अमल करते थे। वह अभी भी वही कर रहे थे जो उन्होंने जीवन भर किया था। पूरी तरह शांत रहते हुए उन्होंने अपने शिष्यों को याद दिलाया कि उन्हें शांत और अविचलित रहना है। सुकरात स्वयं अक्सर आंतरिक और बाहरी रूप से स्थिर रहने का अभ्यास करते दिखाई देते थे। वह हमेशा अपने शिष्यों के सामने एक प्रभावशाली उदाहरण प्रस्तुत करके यह प्रकट करते थे कि ज्ञान के प्रति प्रेम का प्रयास किसी भी परिस्थिति में किया जा सकता है। एक सैनिक अभियान के दौरान भी वह 24 घंटे तक पूर्ण रूप से स्थिर रहकर ध्यान मग्न रहे, जिसे देखकर उनके साथी सैनिक हैरान रह गए। एक अन्य अवसर पर कुछ प्रतिष्ठित व्यक्तियों के महत्वपूर्ण प्रीति भोज में शामिल होने के लिए जाते समय वह अपने आसपास के माहौल से बेखबर होकर घंटों तक एक घर के बरामदे में खड़े रहे। उनके लिए अपने अंदर के देवता की आवाज सुनना सबसे महत्वपूर्ण था।
पच्चीस शताब्दियों के बाद आज भी सुकरात की हँसी और मृत्यु से पहले कहे गए उनके अंतिम शब्द हमारी आत्मा की गहराई को अंदर तक छू लेते हैं। उनकी हँसी वही बात प्रकट करती प्रतीत होती है, जो प्लेटो ने अपनी बात की रचना लॉज में लिखी थी। यहाँ किसी भी चीज़ को बहुत गंभीरता से नहीं लेना चाहिए। जीवन पल भर का स्वप्न है और सांसारिक कार्य बहुत अधिक गंभीरता से लेने योग्य नहीं है। हालाँकि उन्हें गंभीरतापूर्वक करना आवश्यक है। केवल परमात्मा ही हमारी पावन श्रद्धा भक्ति के योग्य है। जैसा कि प्लेटो कहते हैं कि जब लोग व्यर्थ की बातों को गंभीरतापूर्वक लेते हैं तो यह हास्यप्रद है, और जब वे ज़्यादा महत्वपूर्ण बातों को अनदेखा करते हैं और उनका तिरस्कार करते हैं तो यह दुखपूर्ण है। यह संसार उल्टी दिशा में चलता है, जहाँ परमात्मा की उपेक्षा की जाती है, जबकि युद्ध, शरीर और सांसारिक संबंधों को अत्यंत गंभीरता से लिया जाता है। सुकरात उन लोगों के रोने पर कैसे नहीं हँसते, जो सोचते थे कि कुछ ही देर में वे उन्हें दफना देंगे। क्रीटो के प्रश्न से कुछ ही क्षण पहले सुकरात ने ज़ोर देकर कहा था कि बुद्धिमानी इसी में है कि अपनी आत्मा का निरंतर ध्यान रखा जाए। जब सुकरात से उनकी अंतिम इच्छा या संदेश के बारे में पूछा गया तो सुकरात के पास कहने के लिए कोई नई बात नहीं थी। क्रीटो, मैं हमेशा वही कहता हूँ, कुछ भी नया नहीं कहता। यदि तुम अपना ध्यान रखोगे तो तुम मेरी, मेरे लोगों की और स्वयं अपनी भी सहायता करोगे। तुम चाहे कुछ भी करो और भले ही अभी कोई वचन ना भी दो, लेकिन यदि तुम अपना ध्यान नहीं रखोगे और हमारे बीच पहले और अब हुए वार्तालाप के द्वारा निर्धारित मार्ग का सावधानी से अनुसरण करते हुए जीवन बिताने के इच्छुक नहीं हो तो भले ही तुम अभी कितने भी उत्साह से वचन क्यों ना दो, परंतु तुम कुछ भी प्राप्त नहीं कर पाओगे। सुकरात ने जब अपने शिष्यों से आग्रह किया कि वे अपना ध्यान रखें, तब उनका अभिप्राय था कि वे अपनी अंतरात्मा की खोज करें, जो आत्मज्ञान प्राप्त करने में समर्थ है।
जो अपनी समस्त संपदा से और अपने शरीर से भी स्वयं को अलग करने में सक्षम है। सुकरात को शिष्य के शरीर में कोई रुचि नहीं थी, क्योंकि उनके लिए आत्मा ही असली शिष्य थी। जो तुम्हारे शरीर से प्रेम करता है, वह तुम्हें छोड़ देता है, और जैसे ही शरीर का यौवन समाप्त हो जाता है, वह चला जाता है। जबकि जो तुम्हारी आत्मा से प्रेम करता है, वह तुम्हें नहीं छोड़ेगा, बल्कि तब भी तुम्हारे साथ रहता है जब यौवन बीत जाता है और बाकी सब जा चुके होते हैं। सुकरात यहाँ समझा रहे हैं कि केवल गुरु शिष्य का संबंध ही एकमात्र स्थायी संबंध है। वास्तव में यह अविनाशी संबंध शरीर से आरंभ होता है, परंतु शरीर से परे भी बना रहता है। यह संबंध इस अंतर्बोध पर आधारित है कि डीमन हमारी आत्मा का सबसे शिरोमणि या श्रेष्ठ भाग है, जिसका निवास शरीर की चोटी में है तथा परमात्मा द्वारा दिए गए वरदान के रूप में इस पर हर मनुष्य का जन्म सिद्ध अधिकार है और यह हमें पृथ्वी से ऊपर उठाकर परलोक में हमारे असली संबंधी तक पहुँचा देता है। जेनफन ने भी लिखा है कि सुकरात के अनुसार मनुष्य की आत्मा दिव्यता का अंश है। सुकरात ने अनुभव कर लिया था कि यह दिव्यता ही उनका सच्चा सार तत्व है। कहा जाता है कि अपनी गुरु डी अटीमा के शब्दों का उल्लेख करते हुए सुकरात ने दिव्य पुरुष के रूप में अपना सच्चा सार तत्व प्रकट कर दिया था, जिसका कार्य स्थूल और दिव्य मंडलों के बीच मध्यस्थता करना था। वास्तव में प्लेटो ने सिंपोजियम नामक संवाद को इस तरीके से लिखा है जिससे यह दृढ़ संकेत मिलता है कि सुकरात स्वयं ही प्रेम यानी इरोस का साकार रूप थे। आडो कहते हैं, असली सुकरात वह दिव्य हस्ती थे, वह आंतरिक आवाज थे जो उनके सभी कार्यों में उनका मार्गदर्शन करती थी। जैसा कि प्लेटो के संवादों में बताया गया है कि सुकरात का प्रेम की प्रेरणा देने वाला प्रभावशाली व्यक्तित्व उस सत्य की ओर केवल एक संकेत था जिसे शिष्यों को स्वयं प्राप्त करना था।
जहाँ तक शब्दों द्वारा संभव था, प्लेटो ने सुकरात के असली व्यक्तित्व को पाठकों तक पहुँचाने का प्रशंसनीय प्रयास किया है। चूँकि प्लेटो ने सुकरात के असली स्वरूप के शाश्वत पहलू को समझ लिया था, इसलिए उन्होंने सुकरात का सजीव चित्रण करने के प्रयास में ऐसे संवाद लिखे जो एक आध्यात्मिक मार्गदर्शक के रूप में दार्शनिक और उसके शिष्यों के बीच के अनादि संबंध को दर्शाते हैं। आध्यात्मिक मार्गदर्शक के रूप में प्लेटो। प्लेटो जीवनकाल 428 से 348 ईसा पूर्व एक प्राचीन प्रतिष्ठित परिवार के वंशज थे, जिनकी वंश परंपरा अत्यंत सम्माननीय प्राचीन राजनेता महात्मा सोलन से जुड़ी हुई थी। अपने समाज के सभी युवकों की तरह प्लेटो भी जनजीवन में शामिल होने की और एक प्रमुख नागरिक बनने की तैयारी कर रहे थे। एक प्रतिभाशाली लेखक के रूप में भी उनके मन में बहुत सी महत्वाकांक्षाएँ थीं। एक बार जब वह किसी प्रतियोगिता में साहित्यिक पुरस्कार पाने की तैयारी कर रहे थे, तब उन्होंने सुकरात को एक थिएटर के सामने प्रवचन देते हुए सुना और उसी समय उन्होंने अपनी कविताएँ अग्नि को भेंट कर दी। सुकरात के साथ हुई इस निर्णायक मुलाकात ने प्लेटो का जीवन ही बदल दिया और वह ना तो राजनीतिज्ञ बने और ना ही नाटककार। इस समय एथेंस शहर संकट के दौर से गुजर रहा था और प्लेटो को लगा कि इन दोनों व्यवसायों का अब कोई महत्व नहीं रहा। नवयुवक प्लेटो का जीवन जिस राजनीतिक और बौद्धिक उथल-पुथल के महासागर में घिरा हुआ था, उसमें सुकरात उनके लिए सुरक्षा की एक चट्टान बन गए। सुकरात ने शिष्यों से मिलने के लिए कोई विशेष स्थान निश्चित नहीं किया था, परंतु प्लेटो ने एक केंद्र, एक विद्यालय स्थापित किया, जहाँ शिष्य एकत्रित होते थे और सुकरात के वचनों द्वारा निर्धारित किए गए मार्ग पर चलने में एक दूसरे को सहयोग देते थे। शिष्यों के लिए यह केंद्र सुकरात के उपदेश पर चर्चा करने का स्थान बन गया, जहाँ वे दार्शनिक विचारों के अनुसार अभ्यास करने और अपनी मित्रता यानी फीलिया अथवा रूहानी प्रेम को बढ़ाने में एक दूसरे को प्रोत्साहन देते थे। इस विद्यालय में प्रवेश करने के लिए कोई शुल्क नहीं लिया जाता था और पूरे यूनान से आकर यहाँ एकत्रित होने वाले आत्मनिर्भर व्यक्तियों के समुदाय के लिए प्लेटो एक आध्यात्मिक मार्गदर्शक का कार्य करते थे। एक बार सुकरात ने एल्सीबाइडीज से कहा था, मैं तुम्हें और तुम्हारे कार्यों को इतनी दृढ़ता से नियंत्रित करता हूँ कि मेरे बिना तुम्हारी कोई भी योजना पूरी नहीं हो सकती। यही बात प्लेटो पर भी लागू हो सकती थी, जिन्होंने अपना बाद का सारा जीवन और अपनी समस्त रचनाएँ सुकरात को समर्पित कर दी थीं। जैसा कि विद्वान रॉबर्ट कुशमन कहते हैं, प्लेटो अपने विचारों में भी अपने गुरु के बिना कहीं नहीं जाते थे। उन्होंने सुकरात के प्रति, विशेषकर उनके आत्मबल और उनकी कार्यशैली के प्रति इतनी कृतज्ञता प्रकट की है कि संपूर्ण साहित्य में शायद ही कहीं ऐसा दूसरा उदाहरण मिलेगा। एक अन्य दृष्टिकोण से यह देखा जा सकता है कि प्लेटो की विचारधारा, उनकी तर्क शक्ति और नैतिकता तथा अध्यात्म ज्ञान के पूरे विशाल ढांचे का आधार दिव्य और रहस्यमय सुकरात थे। प्लेटो ने संवादों के अतिरिक्त दो और विस्तृत रचनाएँ भी लिखी हैं, रिपब्लिक तथा लॉज, और उनके नाम से कई पत्र भी सुरक्षित हैं। शिष्यत्व, जीवन भर के लिए प्रतिबद्ध होना। एक आध्यात्मिक मार्गदर्शक के रूप में प्लेटो ने स्वयं अपनी रचना द्वारा सच्चे आध्यात्मिक शिष्यत्व और दिखावटी शिष्यत्व के बीच के सूक्ष्म अंतर को स्पष्ट करने का प्रयत्न किया है। वह जोर देकर कहते थे कि ज्ञान प्राप्ति के लिए जीवन भर प्रतिबद्ध रहना आवश्यक है। किसी निपुण व्यक्ति के मार्गदर्शन में रहकर लाभ और प्रसिद्धि पाने की चाहत को छोड़कर विवेकशीलता की ओर जाने में पूरा जीवन लग जाता था। प्लेटो ने ये वचन इस तरीके से लिखे हैं जिससे यह प्रकट हो जाए कि जो इरोज यानी प्रेम व्यक्ति को दार्शनिकता यानी ज्ञान के प्रति प्रेम की ओर ले जा सकता है, उसका मान सम्मान, सुख भोग और अपने हिस्से से अधिक पाने की चाहत से भी कितना गहरा संबंध है। इसी इच्छा या प्रेम को यदि अंतर्मुख कर लिया जाए तो आध्यात्मिक उन्नति के अद्भुत फल प्राप्त हो सकते हैं। यदि इसे बाहर की ओर मोड़ा जाए तो बाहरी उपलब्धियों के पीछे भागने से यह विनाशकारी विचारों और कर्मों का कारण बन जाता है। क्या आपने कभी ध्यान नहीं दिया कि जिन्हें आम तौर पर बुरा परंतु चालाक इंसान कहा जाता है, उनकी छोटी सी आत्मा की दृष्टि कितनी तीक्ष्ण होती है?
जिन वस्तुओं में उसकी रुचि होती है, उन्हें वह कितनी शीघ्रता से देख लेती है। यह इस बात का प्रमाण है कि आत्मा की दृष्टि दुर्बल नहीं है, परंतु इसे जबरदस्ती बुराई के कार्य में लगाया गया है, क्योंकि इसकी दृष्टि जितनी अधिक तीक्ष्ण होगी, यह उतनी ही बड़ी गलती भी करेगी। इस छोटी सी आत्मा की तीक्ष्ण दृष्टि को केवल उस सौंदर्य के सागर के दृश्य की ओर मोड़ने की आवश्यकता है, जहाँ इसे पूर्णता का अखंड ज्ञान प्राप्त हो सकता है। ध्यान को अंतर्मुख करना, परिवर्तन ही सच्ची शिक्षा। प्लेटो ने लिखा है कि दार्शनिकों का हर तरह से प्रयास होता है कि उनके पास जो भी साधन उपलब्ध हैं, उनके द्वारा वे अपने शिष्यों को ईश्वर जैसा बनने में मार्गदर्शन प्रदान कर सकें। आध्यात्मिक मार्गदर्शन के क्षेत्र में उनकी चिरस्थायी विरासत का आधार उनका आत्मा की दिशा को मोड़ने का सिद्धांत है। इसके लिए उन्होंने यूनानी शब्द पेरियागोजी का प्रयोग किया है, जिसका अर्थ है संपूर्ण आत्मा को पूरी तरह घुमाकर उस ईश्वरीय प्रकाश सृष्टि के उस दिव्य स्रोत की ओर मोड़ना। लैटिन भाषा में इसका अनुवाद कन्वर्टो किया गया है, जिससे हमें अंग्रेजी का शब्द कन्वर्शन प्राप्त हुआ। बाद में इस शब्द को ईसाइयों ने धर्म परिवर्तन के अर्थ में अपना लिया, परंतु प्लेटो के कन्वर्शन का अभिप्राय ईसाइयों की कन्वर्शन की धारणा से भिन्न था। प्लेटो के पेरियागोजी शब्द का अर्थ आत्मा जो स्वयं ज्ञान का माध्यम है की दिशा को परिवर्तित करना था, ताकि वह इस भौतिक संसार की ओर से मुड़कर सबसे अधिक प्रकाशमान मंडल का ध्यान करने लगे। आत्मा की यह अंतर्निहित शक्ति और वह साधन जिसके द्वारा हम सीखते हैं, उस आँख की तरह है जिसको अंधकार से प्रकाश की ओर तब तक नहीं लाया जा सकता जब तक पूरे शरीर को न घुमाया जाए। अतः ज्ञान प्राप्ति के इस साधन को आत्मा सहित इस भौतिक संसार की ओर से उसी तरह मोड़ते रहना है जिस तरह थिएटर में दृश्य बदलने वाली स्टेज मशीन को घुमाया जाता है।
ऐसा तब तक करना होगा जब तक आत्मा उस सार तत्व पर और सबसे अधिक प्रकाशमान मंडल पर ध्यान एकाग्र करने के योग्य ना हो जाए। इस तरह मुड़ना या दिशा बदलना ऐसा कार्य था जिसे एक मार्गदर्शक की सहायता से बचपन से लेकर जीवन भर करना होता था। प्लेटो के अनुसार मार्गदर्शक बाहर से शिष्य के अंदर कुछ नहीं डालता, बल्कि वह केवल उसके ध्यान को बाहरी शक्लों और पदार्थों से हटाकर अंदर की ओर मोड़ने में उसकी सहायता करता है। प्लेटो ने अपने संवादों में ऐसे पात्रों को शामिल किया जिन्होंने अपने समाज के विरुद्ध अपराध किए थे और जिन्होंने मनुष्य के स्वभाव के सबसे बुरे पहलू को प्रकट किया था। ऐसे पात्रों को चुनकर प्लेटो ने प्रमाणित कर दिया कि शिष्यों के लिए जो दिशा परिवर्तन आवश्यक था, वह रात भर में या बिना निरंतर प्रयास के संभव नहीं था। प्लेटो के अनुसार मनुष्य के चरित्र में अचानक ही परिवर्तन नहीं आ सकता, बल्कि यह परिवर्तन केवल धीरे-धीरे निरंतर ध्यानपूर्वक अभ्यास करने से और आध्यात्मिक मार्गदर्शक की सहायता द्वारा ही आ सकता था। इस प्रकार प्लेटो के संवाद पाठक या श्रोता को जागृत करने के लिए एक सच्ची और गंभीर पुकार हैं, जो चेतावनी देते हैं कि कहीं वह यह कल्पना न करने लगे कि यह आंतरिक बदलाव आसानी से या सुकरात जैसे महापुरुष के आकर्षक व्यक्तित्व के प्रबल प्रभाव द्वारा सरलता से आ जाता है। प्लेटो के संवाद दार्शनिकतापूर्ण जीवन का और परमात्मा की इच्छा के अनुसार कर्म करने का गुणगान करते हैं। इस तरह यह अनेक पीढ़ियों के लिए प्रेरणा का स्रोत रहे हैं। एक सच्चे शिष्य के संबंध में प्लेटो के विचार। स्वयं प्लेटो को अपने एक शिष्य सिसली के तानाशाह डायनीसियस को लेकर निराशा का अनुभव हुआ था। प्लेटो को पूरी उम्मीद थी कि वह इस युवा शासक को सुधार सकेंगे, क्योंकि प्लेटो और डायनीसियस के एक रिश्तेदार के बीच दार्शनिकतापूर्ण प्रेम यानी इरोस का दृढ़ संबंध पहले ही स्थापित हो चुका था। ध्यान दें, जे बुसानिच का धन्यवाद करना आवश्यक है, जिन्होंने प्लेटो और डायनीसियस के बारे में ई वोंगलिंग की चर्चा का उल्लेख किया है।
वोंगलिंग ने सिसली के शाही खानदान के साथ प्लेटो के संबंध के अंतर्गत दार्शनिक और राजनीतिक पहलुओं के बीच में हो रही प्रतिक्रिया का बहुत अच्छी तरह से वर्णन किया है, परंतु यह हमारी चर्चा के क्षेत्र से बाहर है। प्लेटो के उपदेश को डायनीसियस के रिश्तेदार डियोन ने इतने खुले दिल से स्वीकार किया था कि उनके उपदेश को अपनाकर वह पूरी तरह बदल गया था और उसने निश्चय कर लिया था कि वह अपना शेष जीवन अधिकांश लोगों से अलग ढंग से बिताएगा और भोग विलास तथा हर तरह के विशेष सुख के बदले सद्गुणों को अधिक श्रद्धा के योग्य समझेगा। जब डियोन का रिश्तेदार डायनीसियस सेकंड सिसली का शासक बना, तब लोगों को आशा थी कि प्लेटो के परिवर्तनकारी प्रभाव के कारण नया युवक शासक एक बुद्धिमान राजनेता सिद्ध होगा, जिसकी उस द्वीप के लोगों को आवश्यकता थी। परंतु युवा डायनीसियस ने लोगों को निराश कर दिया। उसने प्लेटो के शिष्यों से और एक बार स्वयं प्लेटो का प्रवचन सुनकर उनके उपदेश के बारे में ऊपरी तौर पर जानकारी प्राप्त कर ली थी। फिर उसने उधार लिए इन विचारों के आधार पर स्वयं एक लेख लिखा। प्लेटो ने एक पत्र में इस सोच को दार्शनिकता से रहित बताया। यह सोच दार्शनिक विचारों द्वारा निर्धारित किए गए तरीके के अनुसार जीने और अभ्यास करने के बजाय केवल दिखावा करने की आंतरिक इच्छा को ही प्रकट करती थी। दूसरी ओर, जो लोग वास्तव में चिंतन नहीं करते, लेकिन ऊपरी तौर पर इन विचारों से प्रभावित हैं, वे उन लोगों के समान हैं जिनका शरीर धूप से झुलस गया है। जब वे देखते हैं कि इस विषय के लिए कितना अधिक अध्ययन तथा परिश्रम करना अनिवार्य है और नियमित दिनचर्या भी कितनी आवश्यक है, तो वे इसे अपने लिए कठिन या असंभव समझते हैं और इस प्रकार वे वास्तव में इसका अभ्यास करने में खुद को असमर्थ पाते हैं। हालाँकि इनमें से कुछ लोग अपने आप को यह विश्वास दिलाते हैं कि वे इस पूरे विषय पर पर्याप्त निर्देश प्राप्त कर चुके हैं तथा अब उन्हें और अधिक प्रयास करने की आवश्यकता नहीं है। प्लेटो के अनुसार डायनीसियस जैसे शिष्य को कुछ नहीं सिखाया जा सकता था, क्योंकि उसे विश्वास था कि वह पहले से ही सब कुछ जानता था। इसके अतिरिक्त उसे अपनी प्रसिद्धि की चाहत थी, अपने आप को सुधारने की नहीं। इसके विपरीत प्लेटो एक आदर्श शिष्य का वर्णन करते हैं जो वास्तव में चिंतनशील होता है।
यदि शिष्य को वास्तव में दार्शनिक विचारों में विश्वास है, उसे इस विषय में रुचि है और वह इसके योग्य है, क्योंकि ईश्वर की कृपा से वह बुद्धिमान है, तो उसे विश्वास हो जाता है कि उसे एक अद्भुत मार्ग दिखाया गया है और उसे तुरंत उसका अनुसरण करने के लिए तैयार हो जाना चाहिए, वरना जीवन जीने योग्य नहीं रहेगा। इसके बाद वह तैयार हो जाता है और अपने मार्गदर्शक का साथ तब तक नहीं छोड़ता जब तक वह या तो अपने सारे प्रयत्नों द्वारा अपने लक्ष्य तक पहुँच नहीं जाता या फिर इतनी शक्ति प्राप्त नहीं कर लेता कि अपने मार्गदर्शक की सहायता के बिना भी वह अपने कदम ठीक दिशा में बढ़ाने योग्य हो जाए। प्लेटो स्पष्ट करते हैं कि ऐसा शिष्य किस तरह दार्शनिक विचारों से दृढ़तापूर्वक जुड़ा रहकर अपना जीवन व्यतीत करता है और अपनी दैनिक कार्यशैली द्वारा यह प्रमाणित करता है कि उसके शिष्य भाव में कितनी सच्चाई है। ऐसा शिष्य चाहे किसी भी व्यवसाय में क्यों ना हो, वह इस मनोवृत्ति के साथ जीता है कि सब चीजों से पहले उसे सदैव दार्शनिक विचारों के साथ और दैनिक जीवन जीने के उस तरीके के साथ दृढ़तापूर्वक जुड़े रहना है जो उसे सीखने योग्य बनाने के लिए और मन को ग्रहणशील बनाने के लिए सबसे अच्छा है और जो उसे अपने अंतर में गंभीरतापूर्वक सोचने परखने के योग्य बनाता है। परंतु जीवन की जो कार्यशैली इसके विपरीत है, उसका वह सदा विरोध करता है। प्लेटो के अनुसार एक आदर्श शिष्य। हालाँकि तानाशाह डायनीसियस ने प्लेटो के सिद्धांतों को धोखे से चुराकर उन्हें अपना नाम दे दिया था, परंतु प्लेटो ने अपने आंतरिक ज्ञान का श्रेय भी स्वयं अपने गुरु सुकरात को दिया था। प्लेटो के संवादों में स्वयं प्लेटो का कहीं नामो निशान नहीं है। वह एक मूक दर्शक के रूप में दूसरों के वचनों और कार्यों का वर्णन करते हैं। इन सारे संवादों में सबका ध्यान सुकरात के महान स्वरूप पर केंद्रित रहता है, जिनको प्रभावशाली तथा ज्ञानपूर्ण वचन कहते हुए और अपने अनोखे ढंग से वाद विवाद करते हुए दर्शाया गया है। साहित्यिक रचनाओं का एक विशाल संग्रह सोक्रेटिक प्रॉब्लम नाम से उपलब्ध है, जिनमें सुकरात के विचारों को प्लेटो के विचारों से अलग करने का प्रयास किया गया है।
इतिहास प्रसिद्ध सुकरात के बारे में की गई इस विद्वतापूर्ण खोज में थोड़ा विरोधाभास भी है। वह व्यक्ति जो जीवन भर इस बात पर दृढ़ रहा कि वह कुछ नहीं जानता, जिसने अपने शिष्यों तथा साथी नागरिकों को स्वयं आत्मज्ञान प्राप्त करने का परामर्श दिया, जिसने सैद्धांतिक ज्ञान का विरोध किया, उसे बौद्धिक विश्लेषण द्वारा कैसे समझा जा सकता है? सुकरात जैसे शिक्षक को धारणाओं से भरे मन के सीमित दायरे में बंद नहीं किया जा सकता। इसलिए जैसा वह चाहते थे, वह हमेशा समझ से परे ही रहेंगे। सुकरात के उपदेश को लिखित रूप देते हुए प्लेटो की खुद को सामने ना लाने की इच्छा का हमें सम्मान करना चाहिए। हो सकता है कि सुकरात के अन्य शिष्यों ने उनकी शैली, उनके तरीके तथा उनके प्रश्न पूछने की शैली की नकल की हो। संभव है कि एल्सीबायडीज जैसे कुछ दिखावा करने वाले शिष्यों ने सुकरात के प्रति प्रबल, यहाँ तक कि प्रेममय भावनाएँ भी प्रकट की हों। किंतु प्लेटो ही थे जिन्होंने सुकरात के इस निर्देश, मेरा अनुकरण करने का प्रयत्न करो, पर सही ढंग से अमल किया। उनके लिए इस निर्देश का अभिप्राय था, मेरे द्वारा सिखाए गए आंतरिक आध्यात्मिक अभ्यास को और मेरे द्वारा बताई गई जीवन शैली को अपनाने का प्रयत्न करके मेरा अनुकरण करो। प्लेटो के लिए सुकरात का अनुकरण करने का अर्थ था उनके उपदेश का जीता जागता उदाहरण बनकर उनकी परंपरा का सम्मान करना। इस प्रकार प्लेटो की रचनाएँ बाहरी तौर पर इस बात का प्रतीक हैं कि वह अपने गुरु के साथ एकात्म थे, यहाँ तक कि अपने अस्तित्व को पूर्ण रूप से मिटाकर अपने गुरु में विलीन हो गए थे। वह स्वयं को गुरु की शक्ति को प्रकट करने का एक साधन मानते थे। मैंने स्वयं इन विषयों पर अभी तक कुछ नहीं लिखा है और प्लेटो की ना तो कोई रचना है और ना ही कभी होगी। परंतु जिन पर अभी उसका नाम लिखा है, वे सभी रचनाएँ उस सुकरात की हैं जो सुंदर और युवा हो गया है। मित्रता के बारे में अरस्तु के विचार।
कुछ विद्वानों का मत है कि अरस्तु जीवनकाल तीन सौ चौरासी से 322 ईसा पूर्व का अपने गुरु प्लेटो के साथ मतभेद था। जिन रचनाओं का श्रेय अरस्तु को दिया गया है और जिनमें मध्यकाल से लेकर बाद तक के दार्शनिक विचारों की शिक्षा की व्याख्या की गई है, वे नीरस और परिभाषाओं से भरे हैं। और कभी-कभी ऐसा लगता है कि इनमें प्लेटो के विचारों का खंडन किया गया है। हालाँकि हमें यह याद रखना होगा कि संभाल कर रखी गई अधिकांश रचनाएँ जिनका श्रेय अरस्तु को दिया जाता है, वास्तव में अरस्तु के व्याख्यानों की अनौपचारिक टिप्पणियाँ हैं जो उनके शिष्यों ने लिखी थीं। कुछ टिप्पणियाँ जो उन्होंने स्वयं लिखी थी, वे केवल उनके नजदीकी शिष्यों के समूह के लिए ही थीं, आम लोगों के लिए नहीं। इसलिए हम अरस्तु के विचारों को कभी भी पूरी तरह नहीं जान पाएँगे, जैसा कि आडू कहते हैं। वास्तव में अरस्तु की रचनाएँ उनके व्याख्यानों की टिप्पणियों के सिवाय और कुछ नहीं हैं। और अरस्तु के बारे में लिखने वाले बहुत से विद्वानों की गलती यह है कि वे इस सच्चाई को भूल गए और उन्होंने कल्पना कर ली कि ये रचनाएँ निर्देश पुस्तिकें या सुनियोजित निबंध हैं, जिनका उद्देश्य एक विधिपूर्वक लिखे हुए सिद्धांत की पूर्ण व्याख्या करना है। एक अन्य विचारधारा पर ध्यान देने से पता चलता है कि अरस्तु प्लेटो के प्रिय शिष्य थे। वह अपने गुरु की बात खंडन करते हुए इसलिए प्रतीत होते थे क्योंकि उनका विश्वास था कि दार्शनिक का कर्तव्य रूढ़िवादी सिद्धांतों के जाल में फंसना या शब्दों को महत्व देना नहीं होता और ना ही गुरु के विचारों को तोते की तरह दोहराना होता है। जरा सोचें कि बिना किसी संकोच के सुकरात कितनी आसानी से स्वयं अपने ही विचारों का खंडन कर देते थे। अरस्तु के एक कथन की व्याख्या को इतनी बार दोहराया गया है कि वह एक आम कहावत बन गया है। प्लेटो एक मित्र हैं, परंतु सत्य प्लेटो से भी बड़ा मित्र है। निकोमैकियन एथिक्स नामक रचना में अरस्तु की इस सुप्रसिद्ध कहावत को तोड़ मरोड़ कर प्रस्तुत किया गया है। अपनी रचना में अरस्तु ने वास्तव में प्लेटो का नाम नहीं लिया है। हालाँकि उन्होंने प्लेटो का उल्लेख the authors of the theory of ideas वाक्यांश द्वारा किया है।
यह उल्लेख इन पंक्तियों से पहले किया गया है। फिर भी विशेषकर एक दार्शनिक के लिए शायद यही उचित लगता है और बेशक यही महत्वपूर्ण प्रतीत होता है कि वह सत्य की रक्षा में अपने निकटतम निजी संबंधों की बलि चढ़ा दे। हमें दोनों प्रिय हैं, फिर भी हमारा कर्तव्य सत्य को महत्व देना है। अरस्तु की जो रचनाएँ बच गई हैं, वे उनकी सभी पुस्तकों या उनके व्याख्यानों की टिप्पणियों का बहुत छोटा सा हिस्सा है। हमारे पास शीर्षकों की लंबी सूची है, परंतु उनसे संबंधित मूल पुस्तक उपलब्ध नहीं है। इनमें से दो शीर्षक इरोज यानी प्रेम के बारे में है, एक मित्रता और एक प्रार्थना के बारे में है। जब हम अरस्तु की रचनाओं में उस अचल संचालक के बारे में पढ़ते हैं, जो एक प्रियतम के रूप में प्रत्येक वस्तु को संचालित करता है, तब हमें एहसास होता है कि प्राचीन काल में प्लेटो के बारे में अध्ययन करने के लिए पहले अरस्तु के माध्यम से उनका परिचय प्राप्त किया जाता था। अरस्तु का जन्म उत्तरी यूनान के स्टजायरा नामक शहर में हुआ था। सुकरात के जीवन काल में ही वह एक विदेशी की तरह एथेंस आ गए थे और तीन वर्षों तक सुकरात की मृत्यु तक उनके अनुयायियों के साथ रहे। उनका दावा था कि डेल्फिक दिव्य वाणी ने उन्हें दार्शनिक विचारों का अभ्यास करने का आदेश दिया था और यह कार्य उन्होंने सुकरात का अनुसरण करके किया। बाद में वह प्लेटो के शिष्य बन गए। प्लेटो की अकादमी में उन्होंने 20 वर्ष बिताए और वह प्लेटो के सबसे प्रमुख शिष्य थे। अकादमी में जिस फीलिया अर्थात दार्शनिकतापूर्ण मित्रता ने उन्हें अपने गुरु से बांधा हुआ था, वह बहुत गहन थी। अरस्तु अक्सर कहते थे कि मित्र आपका ही दूसरा रूप होता है। प्लेटो ने समझाया था कि एक मित्र ही अपने मित्र के लिए दर्पण का कार्य करता है। अरस्तु ने इससे भी आगे बढ़कर कहा कि मित्र एक दर्पण के रूप में व्यक्ति को उस अनमोल आत्मज्ञान की ओर ले जाता है जो एक दार्शनिक की अंतर्दृष्टि का प्रवेश द्वार है। जिस प्रकार जब हम दर्पण को देखते हैं तो उसमें अपना चेहरा देखना चाहते हैं।
उसी प्रकार जब भी हम अपने आप को जानना चाहते हैं, तब मित्र की ओर देखकर ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि जैसा हम कहते हैं, मित्र हमारा दूसरा रूप है। अरस्तु ने पत्थर पर अंकित किए हुए एक भावपूर्ण भजन में अपने गुरु की प्रशंसा की है और उनके प्रति सम्मान प्रकट किया है। भजन की यह शैली बहुत विनम्रतापूर्ण है, क्योंकि अरस्तु ने कहीं भी अपने लिए मैं शब्द का प्रयोग नहीं किया, बल्कि अपने बारे में अप्रत्यक्ष रूप से यह कहा कि कोई व्यक्ति एक विदेशी की तरह एथेंस में पावन मित्रता की वेदी स्थापित करने के लिए आया था। इस भजन में अरस्तु ने जिस भाषा का प्रयोग किया है, उससे पता चलता है कि अरस्तु के लिए प्लेटो एक पैगंबर थे, एक नए धर्म के संस्थापक थे, जो परमात्मा की दिव्यता तथा मुक्ति और आनंद प्रदान करने वाली शक्ति का प्रचार करते थे। स्क्रॉपिया के प्रसिद्ध मैदान में आकर उसने श्रद्धापूर्वक पावन मित्रता की वेदी स्थापित की। उस मनुष्य के लिए जिसकी प्रशंसा करना भी दुर्जनों के लिए उचित नहीं है। वह पहला अथवा एकमात्र नश्वर मनुष्य था, जिसने स्पष्ट रूप से अपने स्वयं के जीवन और शब्दों के उचित प्रयोग द्वारा प्रकट कर दिया कि मनुष्य एक ही समय में नेक और प्रसन्न चित्त बना रह सकता है। आजकल कोई भी इस अवस्था को कभी प्राप्त नहीं कर सकता। एक उपमा के रूप में इस वेदी को देवी फीलिया अर्थात मित्रता के लिए बनाया गया है, जो मनुष्य की स्थूल दृष्टि से परे एक शाश्वत शक्ति है। हालाँकि यह भजन धरती पर उनके सबसे नवीन दृश्यमान साकार रूप की महिमा में गाया गया है। प्लेटो ने अपने जीवन शैली द्वारा जो उदाहरण प्रस्तुत किया और अपने शिष्यों को जो तरीका बताया, उसके लिए अरस्तु उनकी प्रशंसा करते हैं। प्लेटो की मित्रता उनके शिष्यों के लिए पावन थी, क्योंकि यह उनके समुदाय के लिए आत्मज्ञान का आधार थी। उनकी मित्रता शिष्यों को परम सत्ता की प्राप्ति के सच्चे आनंद की ओर ले गई। अरस्तु कहते हैं कि प्लेटो पहले मनुष्य थे, जिन्होंने स्पष्ट रूप से यह प्रकट अर्थात कैटाडीक्स किया था कि अच्छाई और प्रसन्नता एक ही अवस्था हो सकती है। ध्यान दें, यूनानी शब्द कैटाडीक्स का अर्थ स्पष्ट रूप से प्रकट करना है। इसका प्रयोग आध्यात्मिक साक्षात्कार के लिए भी किया जाता है।
दूसरे शब्दों में प्लेटो जैसे नश्वर मनुष्य के माध्यम से दिव्य मित्रता यानी स्वयं परम सत्ता के साथ मित्रता प्रकट हुई और उन्हीं के माध्यम से संभव हो पाई। अरस्तु अपने से पहले और बाद में आने वाले कई शिष्यों की तरह अपने गुरु से इतने अधिक प्रभावित थे कि उनके लिए कोई भी उनके गुरु से श्रेष्ठ हो ही नहीं सकता था। इन दिनों कोई भी व्यक्ति इस अवस्था को कभी प्राप्त नहीं कर सकता। जब प्लेटो का देहांत हुआ, तब अरस्तु उस अकादमी में प्लेटो के अधिकृत उत्तराधिकारी नहीं बन पाए, क्योंकि एक विदेशी होने के कारण कानूनी तौर पर प्लेटो की संपत्ति पर उनका अधिकार नहीं था। लेकिन उस समय तक अरस्तु एथेंस छोड़कर एजोस जा चुके थे, जो एशिया माइनर में था, और वहाँ प्लेटो के सहयोग से उनके अनुयायियों का एक समुदाय स्थापित हो चुका था। ध्यान दें, प्लेटो के कुछ ही पत्र बचे हैं। उनमें से एक छठा पत्र कहलाता है, जो इस समूह को लिखा गया था। हो सकता है उनके कुछ अन्य पत्र भी हों जो खो गए हों। एजोस पहुँचते ही अरस्तु उस समुदाय के मुखिया बन गए। प्लेटो के अनुयायियों के इस समुदाय में एक आश्चर्यजनक सदस्य था और वह था वहाँ का स्थानीय तानाशाह हर्मियस ऑफ एटरन्यूज। यह शक्तिशाली और क्रूर शासक इस समुदाय के संपर्क में आया और उनसे प्रभावित होकर उनकी संगति में समय व्यतीत करने लगा। धीरे-धीरे हर्मियस ने अपने तौर तरीके सुधार लिए, अपनी राजनीतिक नीतियाँ बदल दीं और उसके शासन के अंतर्गत आने वाले सभी नगर समृद्ध होने लगे। जब अरस्तु आए तो हर्मियस उनका प्रथम शिष्य बना। प्लेटो जो परिवर्तन तानाशाह डायनीसियस में नहीं ला सके, वह परिवर्तन हर्मियस में आ गया, जिसकी झलक राजनीतिक मामलों में भी दिखाई देने लगी। हर्मियस ने स्वेच्छा से अपनी तानाशाही वृत्ति को बदलकर सहनशील लोकतांत्रिक शासन का तरीका अपना लिया। उसकी शक्ति बढ़ गई, क्योंकि कई समुदायों ने उसकी सत्ता के अधीन रहना पसंद किया। अपनी कृतज्ञता के प्रतीक के रूप में उसने एजोस को प्लेटो के अनुयायियों को भेंट कर दिया तथा अपनी पुत्री की शादी अरस्तु से कर दी और इस तरह उसका गुरु अब उसका दामाद बन गया।
मैसेडन के फिलिप के दरबार के साथ हेर्मियस के घनिष्ठ राजनीतिक संबंध होने के कारण अरस्तु को फिलिप के पुत्र अलेक्जेंडर के शिक्षक का प्रतिष्ठित पद प्राप्त हो गया। तेरह वर्षीय अलेक्जेंडर, जो बाद में सिकंदर महान के नाम से प्रसिद्ध हुआ, क्योंकि उसने यूनान से हिंदुस्तान तक के सारे देश जीत लिए थे, अपने गुरु से बहुत अधिक प्रभावित था। आरंभ में वह अरस्तु का बहुत सम्मान करता था और उनसे अपने पिता की तरह प्रेम करता था, जैसा कि वह स्वयं कहता था कि उसके पिता ने उसे जीवन दिया और अरस्तु ने उसे उपहार के रूप में उस जीवन का सदुपयोग करना सिखाया। बाद में वह अरस्तु को कुछ संदेह की दृष्टि से देखने लगा, परंतु जन्मजात उपहार के रूप में और शिक्षा के द्वारा आजीवन उसके अंदर दार्शनिक विचारों के लिए जो प्रबल आकर्षण था, वह कभी कम नहीं हुआ। जब अरस्तु के व्याख्यान हस्तलिखित लेख के रूप में बांटे जाने लगे, तब सिकंदर ने इसका विरोध किया, क्योंकि यह उपदेश अब लोगों की आम संपत्ति बन गए थे, इसलिए कोई भी साधारण व्यक्ति वह सब सीख सकता था जो सिकंदर ने अरस्तु से सीखा था। इसके उत्तर में अरस्तु ने उसे भरोसा दिलाया कि ये लेख केवल वही समझ पाएँगे जो अरस्तु से मिल चुके हैं और जिन्होंने स्वयं उनसे यह उपदेश सुने हैं। अपने से पहले और बाद में आने वाले दार्शनिकों की तरह अरस्तु भी समझते थे कि लिखित शब्द सच्ची दार्शनिकता को व्यक्त नहीं कर सकते। दुख की बात है कि फिलिप के साथ हर्मियस का राजनीतिक संबंध ही उसके पतन का कारण बन गया। इस संबंध के कारण क्रोधित हुए ईरानियों ने हर्मियस को कैद कर लिया और लंबे समय तक यातना देने के बाद उसे सूली पर चढ़ा दिया। जब उसकी अंतिम इच्छा पूछी गई, तब उसने अपने मित्रों तक यह संदेश पहुंचाना चाहा, मेरे मित्रों और साथियों को बता देना कि मैंने ऐसा कुछ नहीं किया जो दार्शनिक विचारधारा को कमजोर या अयोग्य साबित करे। हर्मियस के दुखद अंत का पता चलने पर अरस्तु ने उसके सम्मान में एक प्रेमपूर्ण कविता लिखी, जिसमें उसे सुदृढ़ मित्रता की मजबूत दीवार कहा। ईसा पूर्व 335 में जब सिकंदर बादशाह बना और एशिया पर विजय प्राप्त करने के लिए रवाना हुआ, तब अरस्तु भी एथेंस लौट गए। वहां उन्होंने दार्शनिक विचारों के अभ्यास के लिए लाइसियम नाम का एक नया केंद्र स्थापित किया।
इसका उपनाम पेरीपटैटिक था। यह शब्द पेरीपेटियो से लिया गया है, जिसका अर्थ है घूमना फिरना। लाइसियम एक ऐसा स्थान था जहाँ दार्शनिक मित्र एकत्रित हो सकते थे और लंबी सैर करते हुए दार्शनिक विचारों के अभ्यास में एक दूसरे को सहयोग देते थे। इस सैर के दौरान गुरु और शिष्य तथा साथी शिष्यों के बीच जो मित्रता कायम होती थी, उसका उद्देश्य एक दूसरे से प्रेरणा प्राप्त करना था। अपने अच्छे कर्मों पर ध्यान देने की अपेक्षा एक मित्र के अच्छे कर्मों पर ध्यान देना ज़्यादा आसान है। भाग्यवान व्यक्ति को अच्छे मित्रों की उतनी ही आवश्यकता होती है जितनी कि अच्छे कर्मों पर ध्यान देने की उसकी इच्छा। मित्र के अच्छे कर्मों पर ध्यान देने से आनंदपूर्ण दिव्य अवस्था को प्राप्त करने की प्रेरणा मिलती है। इस प्रकार यह ध्यान जो अंतर्मुख साधना में किए जाने वाले ध्यान के समान है, आनंद का सबसे उत्तम स्रोत बन जाता है। अरस्तु मिलजुल कर चिंतन करते हुए जीवन बिताना अत्यंत कल्याणकारी मानते थे। यही पावन मित्रता का सबसे बड़ा लाभ था। मिलजुल कर चिंतन करते हुए जीवन बिताने पर इस तरह की मित्रता का अनुभव किया जा सकता था और इसका आनंद एक ज्ञानी व्यक्ति की संगति में रहकर उठाया जा सकता था। अरस्तु ने ज्ञानी व्यक्ति को देवताओं का सबसे अच्छा मित्र कहा है। वह कहते थे कि ज्ञानी व्यक्ति नाउस यानी दिव्य चेतना, एकाग्रचित्त अंतर्मुख ध्यान, आत्मा का महत्व जानकर उसकी ओर ध्यान देकर और उसका विकास करके ही दिव्य मित्रता को विकसित करता था। ऐसा लगता है कि जो व्यक्ति सोच समझ से कार्य करता है और अपनी आत्मा यानी नाउस का ध्यान रखता है, वह देवताओं को सबसे अधिक प्रिय होता है, क्योंकि देवता अपने मित्रों से और उचित तथा नेक कर्म करने वालों से प्रेम करते हैं। अब यह पूरी तरह स्पष्ट है कि ये सभी गुण ज्ञानी व्यक्ति में सबसे ज़्यादा होते हैं, इसलिए वह देवताओं को सर्वाधिक प्रिय होता है। इसी तरह वही व्यक्ति सबसे अधिक प्रसन्न चित्त भी होता है। देवताओं का यह मित्र अर्थात ज्ञानी व्यक्ति सबसे अधिक प्रसन्न चित्त होता था और ऐसे ज्ञानी व्यक्ति से मित्रता का संबंध जोड़कर उसके मित्र स्वयं भी उस दिव्य आनंद तक पहुँचने की युक्ति सीख लेते थे।
निस्संदेह अरस्तु के लिए देवताओं का वह विशेष मित्र प्लेटो थे, जिनकी मित्रता द्वारा वह इस परम आनंद की अवस्था को प्राप्त कर पाए।